नमस्कार दर्शकों मेरा नाम है रोईट सर्मा आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है दिए एच्पिनो चैनल में आज है तारिक 27 नमबर 2022 दिन रवीवार हिमाचिर प्रदेश के आज के मुख्या समाचार आपको बताने वाले हैं सबी खबर जाने के लिए वीडियो को अंध तक जरूर देखे और अधी आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को फ्लीज सब्सक्राइब जरूर कीजिए साथ ही बेल एकन को क्लिक कीजिए इसके साथ ही आप हमारे वटसेप गूर्प को जोएन जरूर करें जहां आपको महत्पूर जानकारी मिलती रहेंगी चलिए शुरुआत करते हैं और जानते हैं आज के मुख्या समाचार सीएम जैराम बोले कॉंग्रेस नेताओं को यही मालूम नहीं कि वे खूद जीत रहे हैं या नहीं बावजुद इसके वे दिल्ली दोड़े हुए हैं और सीएम बनने के ख्वाइश पाले हुए हैं उन्होने का कि परदेश में सरकार भाजपा की ही बनेगी कॉंग्रेस नेताओं इस मुगालते में ना रहें कि भी सरकार बना रहे हैं कॉंग्रेस के भूसे दिगजनेता इस बार चुनाव हार रहे हैं शनिवार को ओक अबड़ शिमला में पत्तरकारों से अनुपचारिक बाचीत में मुख्य मंत्री ने कहा कि राज्य मिमत प्रतिशत्ता बढ़ने का कारण यह है कि महिलाओं और अन्य बर्गुर्ण ने बढ़ चड़कर वोट डाले हैं इस बार मद्दातों में महिलाओं चार फिस्दी ज्यादा है पिछले विधानसबा चुनाओं में भी महिलाओं ने भाजपा के नीतियों से प्रभावित होकर बढ़ चड़कर मद्दान किया था और भाजपा ने बड़ी जीत से सरकार बनाई इस बार भाजपा ने महिलाओं के लिए अलग से संकल्प पत्र निकाला है ऐसे महिलाओं ने भाजपा सरकार के पक्ष में मद्दान किया है हेमाचल में 6 दिनों तक मौसम साफ, शिमला से ठंडी चंडीगड और उना की राते है हेमाचल प्रदेश में 6 दिनों तक मौसम साफ रहने के आसार है मौसम ग्यान के इंदर श्रीमला के नुसार प्रदेश में 27 नुवंबर से 2 दिसंबर तक मौसम शुष्क रहने की संभावना है वहीं रात के समय श्रीमला से ज्यादा ठंड चंडिगर्ड वो उना में पड़ रही है श्रीमला के 99 तापमान 10 डिगरी सेल्सियस दर्ज किया गया है जबकि उना में 6 और चंडिगर्ड में 9.6 डिगरी सेल्सियस दर्ज हुआ इसके अलावा सुंदरनगर में 2.7, भुंतर में 2.4, कलपा में 3, धर्मशला में 9.2, नहार में 12.1 समित इन सभी शेयरों के तापमान आप देख सकते हैं श्रीमला में गर्जेक किसान बोले केन सरकार ने दिया धोखा अब दोगुनी ताकत से होगा अंदोलन केन सरकार ने किसानों के साथ वादा खिलाफी की है सरकार ने जूट बोलकर किसानों का आंदोलन खत्म करवाया लेकिन अब एक जूट होकर दोगुनी ताकत के साथ फिर से आंदोलन होगा समुट किसान मोर्चा के बैनर तले शनीवार को किसानों के राजभवन मार्च को संबोदित करते हुए हिमाचल किसान सबा के राजय अध्यक्ष डॉक्टर कुल्दीप सिंग तवर ने यह बात कही इस दुरान राजयपाल के माध्यम से राष्टपती को आज सुत्री मांग पत्री भेजा गया उन्होंने का कि आंदूलन समाप करते हुए सरकार ने किसानों से जो वाइदे किये थे अपके सरकार उन पर कोई कदम नहीं उठा रही है विधैक राके सिंगा ने क्रिशी संकट के लिए सरकार के गलत नीतियों को जिम्मेदार ठेराया उन्होंने किसानों से आवान किया कि वे इन नीतियों खिलाफ एक जुट होकर लडएं अगनेवीर भरती पर गरमा युवा संसत पक्ष और विपक्ष में जमकर नोगजों हिमाचर परदेश तर्य यूज संसत में अगनेवीरों की भरती योजना पर पक्ष और विपक्ष में तीखी नोगजोंग हुई विपक्ष ने का कि अगनेवीर योजना शुरू होना युवाँ के साथ खिलवाड है जबकि विपक्ष ने तर्क दिया कि इसमें योवां को चार साल बाद भी रोजगार सरकार उपलप्त करवाएगी अंतिमे संसत में इस पर सहमती का परस्ताव पास हो गया वहीं गुजरात में वेपुल हासे की भी विपक्ष ने उचस तर्य जाच करवाने की मांग स्पीकर के समख्ष रखी इसके अलावा महेंगाई, शिक्षा, स्वास्थ, स्वच्चता समेत, क्रिशी कानुन विधेक पर भी संसत गर्माया यूज संसत में प्रदेश भर से जिला सर पर चियनित, बारा टीमों ने भाग लिया इसका आयोजन भाशा एम संस्कृती विभाग के कोठो ओडिटोरियूम में हुआ इस दुरान देश शाम नो बजे तक प्रती भागयों ने प्रतियोगिता में भाग लिया जिसका शुभारम डिगरी कॉलेज प्रचारे रिटा शर्बा ने किया जबकि शिक्षा उप्रिदेशा कुछ शिक्षा डॉक्टर जगदिश नेगी विशेश वुर्प से मौजूद रहे समुद्र तल से 17,490 फिट के उच्चाई परस्थित फ्रेंट्शी पीक में लापता शिवला के परवतारोही की तलाश के लिए छेड़े गए सर्च उप्रेशन में काम्याभी नहीं मिल पाई है आठ दिन बाद भी परवतारोही का कोई सुराग नहीं लगा सर्च उप्रेशन में जूटी अटल बिहारी वाजपिक परवतारोहन एवं खेल संस्तान और तिरंगा माउंटेन रैस्क्यू दल की टीम के 8 सदस्थे मनाली लोट गए हैं तीन सदस्थे वहीं पर रुख गए हैं ये तीन सदस्थे किन और से आ रही डोगला स्काउट के जवानों के रैस्क्यू टीम के साथ सर्च उपरेशन में हिस्सा लेंगे शनीवार शाम तक डोगला स्काउट के टीम के मनाली पहुँचने के सम्भावना जताई जा रही है गौर्टलम है कि श्टनिवार को शिम्रा की चोपाल तैसिल के अच्छाला गाउं के आशुतोष फ्रेंशिप पीक की चड़ाई करते बग हिमस्कलन की चपेड में आने से लापता हो गए थे आठ दिन से फ्रेंशिप पीक में सर्ज ओपरेशन चलाया जा रहा है पंद्रह हजार फीट की उचाईप पर बेस कैम बनाकर टीम दो दिनों तक वहीं ठहरी सुबे से शाम तक सर्ज ओपरेशन चलाये गए लेकिन लापता पर बतारोई का सुरा नहीं लगा अब ठन में नहीं ठीटूरेंगे परधानाचारे ने 365 विद्यार्थों को बाते 4,00,000 कोट हिमाचल परजश के कुल्लू जिलिन वरिष्ट माधर में पारशाला काईस के बचे अब ठन में ठीटूरेंगे परधानाचारे तलपनर शर्मा की बदद से स्कूल के सभी 355 विद्यार्थों को ठंड से बचाने के लिए एक एक गरम कोट दिया गया सबसी ज़्यदा फाइदा उन छातरों को हुआ जो गरीब हैं समारों में उपमंडल अधिकारी कुलू, विकार शुकला, मुक्यादिती के तोर पर शामिल हुए परधानाचारे ने कहा कि यदि आप दूसरों के जिद्गी बहतर नहीं बना सकते तो समझे कि आप तुमना समय बरबात कर रही है जितना समाज आपको देता है, उतना आपको समाज को लोटाना चाहिए उन्होंने कहा कि इस पुनित कारे में उनका सयोग स्कूल के सैपार्टी ने भी दिया वे अमेरिका में सौफ्वेर इंजिनियर है, इस पर करीद 4 लाग रुपे खर्च किये गए मुख्यादीती विकास शुकला ने कहा कि पिर्सिपर की अच्छी सोच से यह समभव हो सका है इस मौके पर स्कूल प्रबंद समीति के अध्यक्ष निहाल चन, सदस्य और अध्यापक भी उपस्तित रहे राजगड में मिला व्यक्ति का शव, जिरकपूर में मंडी के युवक की मिली लाश हिमाचल के सिर्मोज जिला में एक व्यक्ति का शव मिला है वहीं पंजाब के जिरकपूर में एक हिमाचली युवक की मौत हो गई है युग की मौत का कारण ड्रक का ओवर्डोस बताया जा रहा है फिलहाल पुलिस ने मामला दर्च कर दोनों सवों को कबजे में लेकर अगामे जान शुरू कर दी है पहला मामला सिर्मोज जिला के राजगर्ड से सामने आया है यहां उपंडल राजगर्ड की घील खट पब्याना में एक वक्ती का शव मिला मिर्टक वक्ती की अभी तक पहचा नहीं हो पाई है सूचना मिर्टे पुलिस मौगे पर पहुची और शव को कबजे में लेकर अगामे जान शुरू कर दी है मिर्टक की आयू 55-60 वर्ष के करीब लग रही है मौगे लाश काफी गल सड़ चुकी है पुलिस में मामला जर्च कर जान शुरू कर दी है मौगे पुलिस ने FSL जुनगा की टीम को भी मौके पर बुलाया वहीं दूसरा मामला जिरकपूर से सामने आया है यहां एक यूग की किराय के मकान में सीडियों के नीचे शव मिला है मौगे यूग की पहचा नवीन सी सोधिया, उम्रतीस साल, निवासी गाउंट डीडोर, नहरा, जिला मंडी के रूप में हुई है बताया जा रहा है कि जिरकपूर में पटियाला रोड पर बने एक धाबे के पास यह यूग एक शॉप के ओपर दूसरी मंजिल पर किराय के मकान में रहता था यूग का शव जिरकपूर में किराय के घर में सीडियों पर मिला मिरितक के हाथ पर सिरिंच के काफी निशान मिले है वहीं वे शराब पीने का भी आदी था मिरितक का एक वर्ष का बच्चा भी है पुलिस ने युवक कशव कबजे में लेकर अगामे जान शुरू कर दी है वर्दी पहनने का सपना होगा पुरा 45,284 पदों पर निकली भरती आविदन को चार दिन शेश सरकारी नौकरी का सपना देख रहे युवाओं के लिए रहत भरी खबर है देश भर में 45,284 पदों पर भरती होने जा रही है यह भरती BSF, CISF, CRPF, ITBP, SSF, Assam Rifles और नार्कोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो में हो रही है इन 45,000 पदों पर भरती प्रक्रिया शुरू हो गई है हाला कि इसके लिए आविदन प्रक्रिया पिछले मां से ही शुरू हो गई है जो की आगा में 30 नौबर तक चलेगी अभ्यर्तियों के पास आविदन करने के लिए अफ 4 दिन का ही समय शेशत बचा है करमचरी चेन आयौग की ऑफिशल वैबसाइट पर जाकर अभ्यर्ती इन पदों के लिए आविदन कर सकते है पुर्षों के लिए 4,274 और महिलाओं के लिए 4,835 पदों पर यह भरती होगी अधिक जानकारी के लिए आप SSC की वेबसाइट पर विजिट करें हेमाचल के कुल्लू में 3 किलो 616 ग्राम चिरस के साथ व्यक्ति धरा शक होने पर लीथी तलाशी हेमाचल में नशे के सोधागर खुले आम घूम रहे हैं यहें नशे के सोधागर अपना घर बरने के चक्कर में देश की युवापीडी को नशे के दलदल में धकेल रहे हैं ऐसा ही एक बड़ा नशे का सोधागर कुल्लू जिला में पकड़ा गया है इसी दुरान शक के अधार पर एक विक्ते के तलाशी ले गई तलाशी लेने पर आरोपी से 3 किलो 616 ग्राम चरस बरामद हुई आरोपी के पैचान धर्म चंद, पुत्र सेस राम, निवासे गाउं कशादा, डागर बरादा, तैसेल भूंतर, जिला कुलो के रूप में हुई है वहीं आरोपी को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है और NDPS 8 के तहयत मामरा दर्चकर आगामे छानमिन शुरू कर दी है हिमाचल में शुरू हुई तेंदुआ और काले भालों की गिंती हो रही है प्रदेश में ये पहली बार सैंटिफिक सर्वे हो रहा है, विभा के पास इनकी संख्या के बुकता प्रमाण नहीं है जो लोजिकल सर्वे आफ इंडिया के सयोग से पूरे हिमाचल में चीनित कियेगे टैपिंग एरे के सैंपल कलेक्शन का काम पिछले मा मुकमल हो चुका है अब अगले साल मैं जून तक यह रिपोर्ट फाइनल हो जाएगी इस संबन में हिमाचल में वर्ष 2003-2004 में जनरल सर्वे हुआ था मगर यह कारगर साबित नहीं हो सका था तेंदो कभी कभी नर्भक्षी हो जाता है इसके लिए आवाज भी उठती रही है वाइड लाइफ के एडिशनल PCCF अनिल ठाकुर का कहना है कि प्रोसेस लंबा रहता है लेकिन पहली मरतबा इस तरह का सर्वे हो रहा है सैंटिफिक सर्वे से वास्तुएक सिती सामने आएगी इसके लिए थोड़ा वक्त लगेगा मैं जुन तक रिपोर्ट आने की उमीद है इसके बाद इन से सम्मधित समस्यां और स्ट्राटेजी बनाने में विभाग को मदद मिलेगी इसलिके स्ताथ यदि आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पे नई है तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर लें चले मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में तब तक के लिए जय हिन जय भारत